देखिए जो 2.31 कोश्चन है वो जड़ा लॉजिकल है लॉजिकल मतलब थेरोडिकल कंसेप्शुल कह सकते हैं उसको यह कंसेप्ट आपको अप्लाई करना है पहला पार्ट यह कह रहा है कि दो लार्ज कंड़क्टिंग स्फेर हैं केरिंग दो चार्ज़ आफ क्यू एंड क्यू टू ठीक है आर प्राट क्लोज टू इच अदर इस दो मैगिटूड आफ एलेक्रोस्टेटिक फोर्स बिट्विन देम इग्जैक्टली जen दो लार्ज स्फेर्स हैं रह समझत बाट यह जो पहला पार्ट इसका क्या कह रा है तो लार्ज स्फेर्स एं एक स्फेर्स यह है और एक स्फेर्स यह ए介़ स्पर क्यू टू को पुरा चार्ज कहा रिसाइट करेगा सर्फिस पे एक्वली मतब एक्वल डिस्टेंस पे रहेगा ये चार्ज यहाँ पर फैला हुआ है क्योंकि चार्ज इस प्रकार से अपने आपको डिस्ट्रिबूट करता है कि इस पर नेट फोर्ज कितना काम करे जिरो इस परकार से करता है इस परकार से इसमें भी चार्ज ऐसे डिस्ट्रिबूट हो रहा है और इनके बीच की तो इस डिस्टेंस है मालिया इनके सेंटर की इस डिस्टेंस आ रहे है जब इस परकार से चार्ज डिस्ट्रिबूट होता है तो charge को कहां पर रखा हुआ माना जाता है center पर यह माना जाता है जो charge q1 कहांoff रखा हुआ है इसके center पर रखा है इसके center पर माना जाता है ठीक है तो इनके बीचे force काम करेगा तो force क्या काम करेगा f is equal to ये कह रहे हैं 1 upon 4 π1 epsilon naught q1 q2 upon r square अब ये कह रहे हैं कि अगर इसको नजदीक लाया जाए अगर इसको नजदीक लाओगे एक तो ये बड़ा स्वेयर है यानि कि चार्ज एक जिगह नहीं है चार्ज पूरे में फैले हुए है जब इसको नजदीक लेके आओगे तो इन चार्जेज का होगा क्या वे एक दूसरे को रिपेल करें इंडक्सन कहां से वुरा भी या कोई नान कंड़क्टिंग है क्या हो नान कंड़क्टिंग को इंडियूस करोगी जाकर क्या कि ये कंड़क्टर को जाकर इंडियूस कर दोगे भाई कोई नान कंड़क्टर लाओगे तब उसको करोगे ना ठीक है इंडेक्शन तब होगा जब आप पढ़ रहे हो कोई दूसरा ना पढ़ रहा हो तो आपका पढ़ाई देख करके वो कुछ इंड्यूस करेगा अपने में खुद जुटा हुआ तुमसे काम नतलब उसको त रिपल करेंगे ना रिपल करेंगे अटेट करेंगे चुकि उन्हों नेचर दिया नहीं हमने नेचर पॉस्टिव माल लिया है या निगेटिव माल लिया रिपल करेंगे ना तो जब रिपल करेंगे तो इस चार्ज का डिस्टिबूशन कैसा हो जाएगा इधर ज्यादा हो नजदी का जाएंगे चार्ज, दूर भागेंगे न ये, यहां से दूर भागेंगे, उदर भागेंगे, तो यानि की चार्ज का डिस्टिबूशन चेंज हो गया, फोर्स भी चेंज हो जाएगा, क्यों? अब चार्ज को यहां पर नहीं माना जाएगा, चार्ज कहीं यहां पर साइट करेगा जागर की जैसे एक सेंट्राब मास होता है ना सेंट्राब मास कहां माना जाता है हुमन बाड़ी का सेंट्राब मास ना भी पे होता है ठीक है कब जब यूनिफार्मली डिस्ट्रिबूट हो मास आपकी बाड़ी का या आपकी बाड़ी में पूरी जगे सौसो ग तो यानि कि यह जो चार्ज है अब थोड़ा यहां कही रिसाइट माना जाएगा यानि थोड़ा सा दूरी इसकी बढ़ जाएगी आरवन हो जाएगी तो फोर्स क्या काम करेगा आप आप करेगा वन अपान फोर पाई एपसले नॉट की वन की टू अपान आरवन स्क्वार तो अब बताईए आरवन ज्यादा की आर ज्यादा तो फोर्स क्या हो जाएगा कम बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा कम हो जाएगा यानि कि जो नया फोर्स होगा वो पहले वाले फोर्स से कम हो जाएगा यानि कि ये फोर्स चेंज हो जाएगा कुम्ला के उनसे ये मतलब नहीं है कि फोर्स ही रहेगा फोर्स चेंज हो जाएगा सब्सक्राइब आई बात तो ये पहला पार्ट इसका बी पार्ट कहरा है इफ दे कुम्ला इन्वाल्स वन अपान आर क्यूब डिपेंडेंस इनस्टेड आफ वन अपान आर स्क्वार उट गॉसला वी स्टिल ट्रू देखे कुम्ला का जो नियम होता है उसमें दो चार्जेस के वीच फोर्स का फार्मला होता है वो इन्वर्स स्क्वार लाग को यह होता है यह होता है तो जो हम ए का फार्मला यहां रखते है तो ए का फार्मला क्या होता है वन अपान फॉर पाई एपसलन नॉट क्यू अपान आर स्क्वार और इन्टू डिएस इस इकल टू क्यू अपसलन नॉट तो देखे यहां भी क्यू अपसलन नॉट है और यहां तरफ सही है उसके लिए हम चेक कैसे करेंगे या तो प्रूफ करें या तो डामेंसन से चेक करें और यहां पर डियस का जो डामेंसन क्या होगा एल स्कॉार और आर स्कॉार का डामेंसन क्या होगा एल स्कॉार तो दोनों तरफ डामेंसली करेक्ट हो जाएगा और अगर यह कह हैं कि अगर कुलामसला इन्वर्स इसक्वाइर लाग की बजाए वन अपान आर क्यूब पर डिपेंड करता तो क्या गौस्थोरम सही होती नहीं होती क्योंकि यह अन्बैलेंस हो जाती ना अगर यहां पर आर क्यूब आ जाता और हम डामेंसन लिखते तो इधर की डामेंसन त इसलिए दोनों तरफ यह सही नहीं होता तो अगर कुलामसला इसको फालो करता है अगर अगर लगा दिया ना तो यानि गौस्थरम में अपनी केबल नहीं होगी गौस्थरम में अपलाई नहीं किया जासता बासुन में आई C part कह रहा है कि a small test charge is released at rest at a point in an electrostatic field configuration एक electrostatic field है उस field के अंदर एक small test charge छोड़ दिया गया तो कहते हैं will it travel along the field line along the field line passing through the point क्या वो field line के along travel करेंगी अब ये depend करता है दो बात पर एक कि जो आपका field line वो कैसी है field uniform है या non uniform है ठीक है ये तो हम जानते हैं कि कि किसी भी electric field में अगर कोई test charge छोड़ दिया जाए तो उस पर एक force act करता है बराबर q not into e force तो लगेगा जब force लगेगा तो accelerate भी करेगा move भी करेगा ये तो हम जानते हैं लेकिन वो किस पात में move करेगा ये करे रहा along the electric field move करेगा और नहीं करेगा ठीक है किस पिगार से move करेगा तो ये depend करता है कि ये field जो है कैसा है देखिए ध्यान से पहला दो case यहाँ पर आते हैं if e is uniform अगर e uniform है तो आप simple से बात है uniform electric field कैसे बनाए जाता है equal distance पर ये lines आप खीजते हैं यह होता है ना और उसमें अगर कोई test charge आप छोड़ देते हो plus q not तो electric field के along वो एक straight line में move करेगा तो आप कहेंगे कि अगर test charge किसी uniform electric field में move छोड़ा जाएगा state will move इलाँगा है straight line को straight line में move करेगा ठीक है और अगर मान लिया दूसरा case है कि अगर जो e है is not uniform वो uniform नहीं है uniform मतलब यह नहीं कि school uniform पहेंगे चला आई हम electric field विजेंस आईसा तो थोड़ी है non uniform मतलब क्या होता कहीं पर घंणा है कहीं पर वीक है ठीक है तो घंणा और वीक कैसे दिखाऊगे भाई इसको आईसे दिखाऊगे और क्या करोगे इसे कर सकते हो कहीं electric field जादा है कहीं कम है यहाँ पर दूर दूर है मतलब यहाँ पर weak है यहाँ पर strong है नजदिक आ गया तो अब test charge कैसे move करेगा देखो जब test charge को हम यहाँ छोड़ेंगे तो test charge actually में जब sports की वज़े से F बराबर Q naught E की वज़े से move करना सुरू करेगा तो जैसे ऐसे move किया हो तो यहाँ यहाँ छोड़ देते हैं ऐसे move किया हो तो move करेगा तो actually में तो सीधे move करेगा क्योंकि inertia क्या कहती है कि जो चलना सुरू करेगा तो सीधे move करेगा लेकिन जैसे इधर जाएगा तो उधर चिलाएंगे आपका जो अर्थ है या जो भी सं के चारोग रिवाल्व करते हैं वो सर्कुलर पाथ में रिवाल्व करते हैं वो घ्चूली में रिवाल्व करते हैं स्ट्रेइट लाइन पर अब ये मालियस सन है और ये अर्थ है तो अर्थ घूमती ऐसे है लेकिन उस पे क्या होता है उसके घूमने के perpendicularly एक force लगा करता है तो जैसे वो ऐसे move करना शुरू किया वैसे एक force center की ओर लगया तो ऐसे move करना शुरू कर दिया फिर force लगया तो ऐसे move करना शुरू कर दिया च along the electric field, from weak electric field towards strong electric field, ठीक है, तो यह इसका answer होगा, ठीक है, देखिए, इसका D part क्या कह रहा है, कि what is the work done by the field of the nucleus in a complete circular orbit of electron, and what is the orbit, what is the orbit if it is elliptical, मतब अगर कोई nucleus है, और उसके चार और electron किसी circular orbit में घूम रहा है, तो इसके complete orbiting करने के दवरान कितना work करना पड़ेगा, पहली बात तो आप जानते हैं कि यह एक एक close path है, और close path में जब बोड़ी घुमते घुमते अपने उसी original state में आ जाती है, तो work done क्या होता है, जिरो होता है, एक simple logic work का होता है, चाहे force किसी वज़े से लग रहा हूँ, ठीक है, तो आप लिखेंगे, because it is a complete path, it is a close path, so work done will be zero, path जाहे जैसा हो, अगर मालिया यह nucleus होता, और यह जो path elliptical होता, तब भी यह path कैसा होता, तब भी यह path close होता, तो उस दोरान भी work done कैसा होगा, zero, तो आप कहेंगे, ओ circular path हो, जाहे elliptical path हो, because path is closed, so work done will be zero, एक complete orbiting में, complete cycle में, work done क्या होगा, इसका, zero होगा, ठीक बात, देखे, E part कह रहा है, कि we know that electric field is discontinuous across the surface of a charge conductor, किसी charge conductor में, जो electric field होता है, वो discontinuous होता है, पहले इस बारे में बात कर लेते हैं, देखो, आप जानते हैं, अगर कोई conductor है, मैं philar spherical ले लेता हूँ, यह माला एक conductor है, ठीक है, और आपने इसको charge दिया, तो charge देने पर conductor में charge जाता कह है, उसके surface पर चला जाता है, उसके surface पर जाता है, माल लिया जाता है, कि charge कहां पर है, इसके center पर है, जैसे center of mass हमने बता है, कि माल लिया जाता है, कि ना भी पर होता है, लेकिन actually में वो distribute पूरी body में होता है, तो यह surface पर होता है, और इसके अंदर electric field कितना है, zero, अगर हर कितना हो जाता है 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r square यानि यह maximum हो जाता है यह होता है ना और जब हम आगे बढ़ते हैं तो electric field कम होना सुरू हो जाता है तो यानि electric field और r के बीच अगर हम graph कीचे हैं r और electric field के बीच में तो कुछ distance तक तक electric field zero होता है r distance तक जैसे सर्फिस पे आते हैं, वैसे लेक्टरी फील्ड हो जाता है इतना, बोले तो maximum, इसके बाद लेक्टरी फील्ड घटने लगता है तो यानि कि अगर हम माल ने हम माल ने वह ये अलक्टरी फील्ड है हम कैसे पहचानेंगे बाहर से कोई टेस्ट चार्ज आ रहा होगा ना तो जब यहां से टेस्ट चार्ज आ रहा होगा एक को इंफिनिटी से प्लस क्यू नॉट तो जैसे यसे तेसे नजदीक आता जाएगा जैसे फील्ड की जैसे फुर्स बढ़ता जाएगा यह उसको लगेगा के लेक्टरी फील्ड बढ़ Craft बढ़ू बढ़रा बढ़रा है और जब यहां आएगा तो फुर्स मैग्जिमू हो जाएगा और जैसे उंदर जाएगा औरे वा यहां तो कोई बल नहीं लग रहा है फ्रीड़्य कुछ पूचियं नहीं रहा है – नहीं सम्झे, तो अंदर एक्ट्रिओ फिल्ध क्या हो गया इसके बाद तो कैसा हो जाएगा discontinuous तो यानि कि यह तो दिया हुआ है यह कुछ करना यह दिया हुआ है discontinuous होता है ठीक है तो यह पार्ट पूछे रहे हैं कि यह बताईए कि is electric potential also discontinuous क्या electric potential भी discontinuous होता है नई हमने पढ़ा है कि इसके अंदर electric potential हर जगे constant रहता है और उतना ही रहता है जितना इसके surface पे रहता है यानि वी बराबर हमने क्या पढ़ा है one upon four pi epsilon not q upon r कहां पर होता है इसके surface पर होता है और इतना ही इसके अंदर भी होता है जैसे जब दूर जाते हैं ना तो धर दर कम होना सुरू हो जाता है लेकिन zero नहीं होता है तो जिस समय ये आर है ये potential है जब r zero है तो potential v है r की value जब तक r है तब तक potential क्या रहेगा मेसा v रहेगा और जब आगे बढ़ेंगे तब ये potential कम होना सुरू हो जाएगा तो it is not discontinuous ठीक है क्योंकि इसके surface के अंदर भी constant रहता है और surface के बाहर जाने पर इसकी जरे-जरे कम होती रहती है ठीक है लेकिन break नहीं होती zero नहीं होती देखे एफ पार्ट क्या करा है कि what meaning would you give a capacitance of a single conductor एक capacitor में क्या होता है capacitance होता है capacitance होता है अब कहते है किसी single conductor का capacitance होता है तो देखे अगर मैं एक single conductor ले रहा हूँ यानि मालिया इस पर charge कितना है plus तो यहां से एक electric field create होगा electric field direction क्या होगी plus से दूर minus की और plus से minus यानि electric field जा किदर रहा है यानि अगर जा रहा किदर जा रहा है minus तरफ जा रहा है अगर आप साधी वर्दी में इसके पीछे चलना सुरू करो इसकी खुपिया जान करो तो आप तुमें देखें किसी घर में कुछ जाएगा इधर जा रहा था किदर जाएगा यह infinite तरफ जाएगा तो कह रहे है अगर यह जा रहा है तो जा किदर रहा है तो यानि कि infinity में एक प्लेट है कैसी negative है वो infinity में है तो यह किपस्टर हो जाएगा उन्हों का single conductor यह word क्या यूज किया कि single जो conductor है कहा गया single conductor के capacitance के बारे में क्या बात करेंगे आप तो आप कहेंगे साब capacitance तो capacitor का होता है और capacitor में दो conductor होते हैं तो आप कहेंगे यह जो single conductor है यह single नहीं है भाई साब यह double conductor है दूसरा conductor कहा रखा हुआ है infinity भी रखा हुआ है तो यह capacitor फार्म करता है जिसकी कुछ भी capacity होगी ठीक है rate is a capacitor ठीक है गेस तो कुछ भी किया जा सकता है यह अगर कहते है give the reason उन्हों guess की बात की है कहते है guess a possible reason why water has a much greater dielectric constant than mica mica भाई साब इस सन-mica नहीं होती है अबरक एक material होता है जिसको की mica कहते है यह बैलो जी वाले chemistry वाले जानते होंगे जी water का जो k है mica यह दिया हुआ है six तो कहरें कि water का dielectric constant जो है ज्यादा क्यों होता है देखो पहले बात तो dielectric का मतलब क्या होता है dielectric का मतलब होता है charge को hold करने की capacitor electric field में ब्रेक नहों charge break यह यह सोजिए जब किसी dielectric को किसी electric field में रखा जाता है यह एक electric field है यह capacitor है यह positive plate है यह negative plate है इसके अंदर आपने एक dielectric रखा तो होगा क्या कि यह positive क्या करेगा इसके electron को अपनी और hatred करेगा ठीक है तो यह negative इधर आ गया और positive इधर आ गया negative इधर आ गया positive इधर आ गया negative इधर यह polarized हो गया यह तो जो जितना पोलराइज हो जाएगा उसका के उतना ही ज्यादा होगा यानि कि जो आपका डाइलेक्टिक कॉंस्टेंट है वो डाइपोल मोमेंट के प्रपोर्शन होता है डाइलेक्टिक कॉंस्टेंट इस प्रपोर्शनल टू एलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट गए तो एक वहाँ बो डांसर आई मालिया हो है काटा लगा वो लगा ऐसे गाने गा रही है तो एक तो बहुत पोलराइज हो जाता है उसे दिखता रहेगा खाना खारा इससे वो मसला कीडा गिर गिर गया करके क्या गाना है वो polarized हो गया डाइलेक्टरी कांस्टेंट ठीक है बादपेजी पहुंचे कभी पोलराइज होते होंगे वो वो एक अलग्य बात है लेकिन बादपेजी पूचे थे बादपेजी को पहले लगेगा जल्दी से कोई-कोई polarization नहीं होता होगा तो यानि कि जो डाइले क्योंकि जो वाटर होता है वो जल्दी पोलराइज होता है पोलराइज का मतलब एटम से इलेक्टरान का दूर नहीं होना हुआ कि वह थोड़ा सा अपनी जगह से शिफ्ट हो जाते हैं जैसे माले ममी पापा दोनों गए पार्टी में तो और नियूट्रल होते हैं दोनों मिला यह हैं नो चार्च ठीक है और कहीं कोई डांस बढ़ी है बढ़ी है चला है तो पापा मजबूरी है करसी चोड़ को वह जानी सकते जाओ इस स्टेज पर बढ़ा बही कुरसी चोड़ के जाने मतल़ आपने नेउकलेस को चोड़ कर जाना अब तुम वहां से श्टेज चले पिचले देखती होगी, तो ममी थोड़ा इसे किचल जाती है, तो दोनों अपनी जगे से नहीं खिसकी, थोड़ा सा हलका सा डिस्प्रेस होगी, इसको क्या कहते है, इसको पोलराइजेशन कहते है, और जो जितना पोलराइज हो जाए, तो आप कहेंगे, वाटर का जो कि बाहने होगी ।ो एसको कि झाराइजेशन कहुं जातांता है, इसकी कि ऊतै है भीतो को जाएजे किया आपको को एनेकवाजेशन क मुबंध्ण एपल्म्या है, ङाँन कहा भीतो क Is क्या लाओताभीIt